अगर तुम में हिम्मत हो की हजार लोग तुमारे पीछी खड़े हो तो तुम सिर्फ एक ही जंग जीत पाओगे अगर हजार लोगों ने हिम्मत जुटा लेकि तुम उनके सामने खड़े हो तो पुरी दुनिया जीत जाओगे केजिएफ भी मिल गया और वो भी बैदा हो गया और इस फिल्म की कहानी क्या है बाहुबली और 2.0 का रिकार्ड कैसे तोड़ने जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराथ के फिल्मी गलियारे में 2018 के दिसंबर में एक फिल्म आई एजिया इसका फुल फॉर्म हुआ कोलार गोल्ड फिल्ड्स करनट सिनेमा इतिहाद की सबसे सफल फिल्म आल टाइम वर्ड वाइट कलेक्शन 250 करोण के पार हिंदी में डब होकर रिलीज होने वाली फिल्मों में बाह वली फ्रेंचाइजी और 2.0 के बाद तीसरी सब ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म इंट्रेस्टिंग बात यह है कि ये सारी अचीब में कहानी के एक टुड़े को मिली है आधी कहानी अभी आना बांकी जिस फिल्म में बची हुई कहानी दिखाई जाएगी उसका नाम होगा KGF Chapter 2 KGF के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स में अपना एक छत राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गरुडा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था Rocky याने की राजा कृषणप्या बैर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमे से इलाज ना मिल पाने की कारण मर गई लेकिन उसने मरते समय अपने बेटे से बचन लिया कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा Rocky इनी चीजों की तलास में मुंबई आया और जल्द ही Rocky भाई नाम का एक डौन बन गया उसका बड़ा होता नाम देखकर कोलार खान को हत्याने के लालची लोग उसे गरणा को मारने के लिए सुपारी देते पहली बारे में फेल होने के बाद Rocky गरणा को उसके गढ़ में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है पहले फिल्म यहीं खत्म हो गई, अधीरा गर्वा का चाचा है, सोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधीरा को नजर अंदाज कर अपनी विमारी के बाद खान को सम्हालने की जिम्मेदारी गर्वा को सौप देता है, इस बाद से अधीरा नरास, फिल्म के पहले हिस्से मे अधिरा का कई जगा जिक्र आता है जिसमें उसे बहुत ताकतवर और कूर बताया जाता है रौकी के हाथों गरवा की हत्या के बाद अब अधिरा की नजर भी खान पर है दूसरी और रौकी भी उस खान पर अपना कबजा चाहता है इससे उसे बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास पाकत होगी मतलब वो अपनी मा को दिये हुए बचन को पूरा करने के लिए ये सब कर रहा है सारी टसल उस खान को लेकर है इसलिए केजियर 2 में रॉकी और अधिरा आमने सामने होंगे साथ में कई और खिलाडी होंगे जो कॉलार गोल्ड माइन पर अधिकार करना चाहिए पहले फिल्म में सिर्फ गर्वा को मारने की कहानी दिखाई गई थी इसके आगे क्या होता है और फाइनले कहानी कहां पहुंचती है ये हमें फिल्म के दूसरे हिस्से में देखनी को मिलेगा लेकिन यहां मेन लड़ाई अधिरा और रॉकी के बीच है इस फिल्म में कन्नट फिल्मों के सुपरस्टार यस अपने रौकी के किरदार को आगे बहाएंगे और कहा जा रहा है कि ये फिल्म बहु बली और टू पॉइंटों से भी बड़ी फिल्म साबित हो और बॉक्स आफिस पर कम से कम 3,000 कौन रूपए का बिजनेस करेगी तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए ये फिल्म बॉक्स आफिस पर कितने करोन का बिजनेस कर सकती है